नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी hamara atit भाग एक क्या नहीं कक्षा छः का जो इतिहास है उसके अध्याय नंबर नौ पर पाठ का शीर्षक है vyapari, Raja और तीर्थयात्री। इसके विषय में हम चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से एनसीईआरटी आधारित सामाजिक विज्ञान के सभी पाठों पर कक्षा छः, सात, आठ, नौ, दस में से किसी न किसी एक पाठ पर चर्चा की जा जाती है और आगे भी निरंतर यह चर्चाएँ जारी रहेंगी। अगर आप इन चर्चाओं में सम्मिलित होना चाहते हैं तो निश्चित तौर पर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। आइए चर्चा शुरू करते हैं। vyapari, Raja और तीर्थयात्री बालिका जगनी है, इसके माध्यम से हम व्यापारी क्या होते हैं उसे समझने का प्रयास करेंगे। यह अपने गांव के मेले की आस लगाई बैठी थी और स्टील के चमकदार बर्तन है, चाहे वह रंग बिरंगी प्लास्टिक की बाल्टियां हैं या शोक रंगों फूलों के प्रिंटों वाले कपड़े हैं, चाबी से चलने वाले मज़ेदार खिलौने हैं, उसे बहुत अच्छे लगते थे। उसके गांव में जो मेला लगता था वहाँ अक्सर स्टील के चमकदार बर्तन आते थे, रंग बिरंगी प्लास्टिक की बाल्टियाँ और प्रिंट वाले कपड़े आते थे, चाबी से चलने वाले मज़ेदार खिलौने आते थे। तो ये सब चीज़ों की आस लगाए वह अपने गांव के मेले की आस लगाई बैठी थी। इन चीज़ों को बेचने वाले दुकानदार बसों ट्रकों पर आते थे और रात को अपना सामान समेट कर वापस चले जाते थे। जो ये मेले होते थे इसमें सामान बेचने वाले आते थे और वह मेला समाप्त होने के बाद क्या करते थे, अपना सामान समेट कर चले जाते थे। जगनी को हैरानी होती थी कि ये लोग हमेशा इस तरह क्यों घूमते रहते हैं। उसकी माँ ने बताया कि वे लोग व्यापारी थे। जगनी सोचती थी कि ये लोग आते तो हैं, सामान लाते हैं और उसके बाद चले भी जाते हैं। तो उसकी माँ ने बताया कि ये लोग क्या हैं, व्यापारी हैं हैं। ये लोग क्या करते हैं, इसी तरह क्यों घूमते रहते हैं। उसकी माँ ने बताया कि ये लोग व्यापारी हैं, वे चीज़ को वे वे चीज़ों को क्या करते हैं, उन जगहों से खरीदते हैं जहाँ वे बनाए जाते हैं और फिर जगह जगह पर मेलों में उसे क्या करते हैं, बेचते हैं करके बताया या बेचते थे करके बताया। व्यापार और व्यापारियों के बारे में जानकारी। अध्याय आठ में तुमने उत्तर के काले पॉलिश वाले बर्तनों के बारे में पढ़ा है। ये खूबसूरत बर्तन खास तौर पर इनकी कटोरियाँ एवं थालियाँ इस उपमहाद्वीप के अनेक पुरास्थलों से मिले हैं। उत्तर के काले पॉलिश वाले बर्तन कहाँ से मिले हैं? पूरे उपमहाद्वीप के अनेक पुरास्थलों से मिले हैं। उसमें से भी खासकर कटोरियाँ एवं थालियाँ यहाँ से मिले हैं। सवाल उठता है कि इन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुँचे होंगे? ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जहाँ ये लोग ये बन, बनते थे वहाँ से व्यापारी इन्हें ले जाकर अलग अलग जगहों पर बेचते थे। दक्षिण भारत सोने, मसाले, खास तौर पर काली मिर्च तथा पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि दक्षिण भारत किसके लिए प्रसिद्ध था? दक्षिण भारत सोना है, चांदी है, मसाले हैं, काली मिर्च है, इन सब के लिए फेमस था, प्रमुख था। और काली मिर्च को रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से जाना जाता था या बुलाते थे। प्रश्न पूछा जा सकता है कि रोमन साम्राज्य में काली मिर्च को क्या कहते थे? काला सोना या काले सोने के नाम से जानते थे। या प्रश्न पूछा जा सकता है कि रोमन साम्राज्य में दक्षिण भारत से वह कौन सी वस्तु निर्यात की जाती थी जिसे रोमन साम्राज्य में काला सोना कहा जाता था? तो आप कह सकते हैं काली मिर्च। व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज़ों और सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे। दक्षिण भारत में से अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। दक्षिण भारत में रोमन के साथ व्यापार होने का एक प्रमुख आधार ये भी है कि वहाँ पर पुरातत्वविदों को क्या मिले हैं, रोमन सिक्के मिले हैं। इससे यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि उन दिनों दिनों रोम के साथ बहुत अच्छा व्यापार चल रहा था। प्रश्न हम बाद में इसकी चर्चा करेंगे। अभ्यास प्रश्नों के साथ साथ ही हम इन प्रश्नों पर भी चर्चा करते हैं, जैसे कि आप लोग हमारे पिछले चर्चाओं में देख चुके होंगे। आइए जाने व्यापार से जुड़ी एक कविता। यह संगम कविताओं में मिलते हैं। ये लिखा हुआ कि नीचे कविता पूर्वी समुद्र तट पर पुहार पत्तन पर लाए जाने वाले माल का वर्णन मिलता है। पुहार पत्तन, पत्तन मतलब एक छोटा बंदरगाह, पुहार बंदरगाह एक छोटा बंदरगाह पूर्वी तट पर है। और यहाँ पर आ, क्या होता था, किस प्रकार का व्यापार होता था, उसे एक कविता के माध्यम से बताया गया है संगम साहित्य में। आइए देखें इसे कि संगम साहित्य में ये कौन सी कविता लिखी गई है। समुद्री जहाज़ों से लाए गए तेज तरार घोड़े, समुद्री जहाज़ से क्या लाए जाते थे? तेतरार घोड़े। गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियाँ, यहाँ से गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियाँ रखी जाती थी। हिमालय से रत्न और सोना रखा जाता था। दक्षिण की पहाड़ियों से चंदन की लकड़ियाँ रखी जाती थी और दक्षिण सागर के मोती और पूर्वी के मूंगे रखे जाते थे। गंगा कावेरी की फसलें भी यहाँ रखी जाती थी और श्रीलंका श्रीलंका से आए खाद्यान्न, म्यांमार से बने मिट्टी के बर्तन और दुर्लभ कीमती आयात होते थे। ये चीज़ें यहाँ खरीदी जाती थी। कहाँ से? म्यांमार एवं श्रीलंका से। आइए आगे चर्चा शुरू करते हैं। इसके बाद व्यापारियों ने कई समुद्री रास्ते खोज निकाले। इसमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते थे और कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पार करते थे। या नहीं, बंगाल की खाड़ी के रास्ते भी लोग यहाँ आया करते थे और अरब सागर से भी लोग यहाँ आया करते थे। जब हम भूगोल विषय पर चर्चा करेंगे तो आपको बताएँगे कि कहाँ पर अरब सागर है और कहाँ पर बंगाल की खाड़ी है। आप लोग एक बार ज़रूर मैप में देखें। नाविक मानसूनी हवा का फ़ायदा उठाकर अपनी यात्रा जल्दी पूरा कर लेते थे। वह अफ्रीका और अरब के पूर्वी तटों से इस महाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुँचना चाहते थे। दक्षिण पश्चिमी मानसून के साथ चलना पसंद करते थे। इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाज़ों का निर्माण किया जाता था। प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि प्राचीन काल में लोग या व्यापारी किस समय में चलना पसंद करते थे? मानसून के समय में चलना पसंद करते थे, मानसूनी हवाओं के साथ चलना पसंद करते थे। समुद्रों के तटे, समुद्र तटों से लगे राज्य, भारत के वो अनेक राज्य हैं जो समुद्र तटों से लगे हुए हैं। इस उपमहाद्वीप में दक्षिणी भाग में, दक्षिण भाग में क्या है, बड़ा तटीय प्रदेश है। इसमें बहुत से पहाड़, पठार, नदी और मैदान है। नदियों के मैदानी इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उपजाऊ है। दक्षिण भारत की अगर बात करें तो ये जो कावेरी का मैदान है वह सर्वाधिक उपजाऊ है। मैदानी इलाकों तथा तटीय इलाकों के सरदारों और राजाओं के पास धीरे धीरे काफ़ी संपत्ति और शक्ति हो गई। जो ये सागर तटीय राजा या सरदार हुआ करते थे उस समय समृद्ध व्यापार होने के कारण और कावेरी तट पर उपजाऊ मैदान होने से यहाँ के जो राजा और सरदार थे काफ़ी समृद्ध हो गए थे। संगम कविताओं में मुवेंदार की चर्चा मिलती है कि एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ है तीन मुखिया है। एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ है तीन मुखिया। इसका प्रयोग तीन शासक परिवारों के मुखियाओं के लिए किया जाता था। ये चोल, चेर तथा पांड्य मानचित्र सात पृष्ठ 105 में देख सकते हैं। अगले अध्याय में हम देखेंगे जब यहाँ पर आएँगे, जो करीब तेईस सौ साल पहले दक्षिण भारत में काफ़ी शक्तिशाली माने जाते थे। ईस्वी से 300 ईस्वी पूर्व या नहीं हम कहें ईसा मसीह के 300 ईस्वी पूर्व तक काफ़ी शक्तिशाली यहाँ पर माने जाते थे। इन तीनों मुखियाओं के अपने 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 दो दो सत्ता केंद्र थे या नहीं, इन तीनों जो चोल, चेर और पांड्य थे, इन तीनों के अपने अपने दो राजधानियाँ हुआ करती थी। इसमें से एक तटीय हिस्से और दूसरा अंदरूनी हिस्से में इनकी राजधानी हुआ करती थी। इस तरह छह केंद्रों में से दो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक चोलों का पत्तन पुहार या कावेरी पत्तनम, दूसरा पांड्यों की राजधानी मदुरै। दक्षिण भारत में कौन से दो महत्वपूर्ण स्थल थे? उसमें चोलों का एक पत्तन था पुहार बंदरगाह या नहीं कावेरी पट्टनम का बंदरगाह भी हम कह सकते हैं। पत्तन मतलब छोटा बंदरगाह, जैसे हम पहले ही बता चुके हैं। और पांड्यों की राजधानी मदुरै हुआ करती थी। प्रश्न पूछा जा सकता है कि पांड्यों की राजधानी कहाँ थी? पांड्यों की राजधानी मदुरै थी। ये मुखिया लोगों से नियमित कर के बजाय उपहारों की मांग करते थे। कभी-कभी सैनिक अभियानों पर भी निकल पड़ते थे। जो ये तीनों साम्राज्य थे, ये उपहार मांगते थे या उनको खुद उपहार के तौर पर लोग दे के जाते थे, जबकि उत्तर भारत की तरह यहाँ पर कर की व्यवस्था नहीं थी। कभी-कभी ये सैनिक अभियान करते थे और आसपास के इलाकों से क्या कर लेते थे, शुल्क वसूलते थे। इसमें से कुछ धन वे अपने पास रख लेते थे, बाकी अपने समर्थकों, नाते रिश्तेदारों, सिपाहियों तथा कवियों के बीच बांट देते थे। अनेक संगम कवियों ने उन मुखियाओं की प्रशंसा में कविताएँ लिखी हैं जो कीमती जवाहरात, सोने, घोड़े, हाथी, रथ या सुंदर कपड़े दिया करते थे। इसके लगभग इसके लगभग 200 वर्षों के बाद पश्चिम भारत में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ गया। सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा गौतमी पुत्र सातकर्णी था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा कौन था? सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा गौतमी पुत्र गौतमी पुत्र सातकर्णी था। प्रश्न अगर पूछा जाता है तो आप लोग बता सकते हैं कि सातवाहनों का सबसे प्रमुख शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी था। उसके बारे में हमें माँ गौतमी वल्लभ श्री द्वारा दान किए गए अभिलेख से पता चलता है। और और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। दक्षिणापथ के स्वामी किन शासकों को कहा जाता है? सातवाहन शासकों को दक्षिणापथ का स्वामी कहा जाता है। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ है दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता, मतलब दक्षिण के ये स्वामी थे। पूरे दक्षिणी क्षेत्र के लिए भी यही नाम प्रचलित था। श्री सातकर्णी ने पूर्वी, पश्चिमी तथा दक्षिणी तट पर अपनी सेनाएं भेजी थी। उसके बाद है रेशम मार्ग के बारे में कहानी। कीमती चमकीले रंग और चिकनी मुलायम बनावट की वजह से रेशमी कपड़े अधिकांश समाज में बहुमूल्य माने जाते थे। रेशमी कपड़ा तैयार करने एक जटिल प्रक्रिया है। रेशम के कीड़े से कच्चा रेशम निकालकर सूत कताई होती है और फिर उससे कपड़ा बुना जाता है। रेशम बनाने की तकनीकी का आविष्कार सबसे पहले चीन सबसे पहले चीन में करीब सात हज़ार साल पहले हुआ था। इस तकनीक को उन्होंने हजारों साल तक बाकी दुनिया से छुपाए रखा। पर चीन से पैदल घोड़े और ऊँटों पर कुछ लोग दूर दूर जगह जगहों पर जाते थे और अपने साथ रेशमी कपड़े भी ले जाते थे। जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग सिल्क रूट के नाम से प्रसिद्ध हो गया। कभी कभी चीन के शासक ईरान तथा पश्चिमी एशिया के शासकों को भी उपहार के तौर पर रेशमी कपड़े भेजते थे। यहाँ से रेशम के बारे में जानकारी और पश्चिम की ओर फैल गई। करीब 2000 साल पहले रोम के शासकों और धनी लोगों ने रेशमी कपड़ों कपड़े पहनना एक फैशन बन गया। रोम में लगभग ईसा मसीह के जन्म के समय क्या बन गया? रेशमी कपड़े पहनना एक फैशन बन गया। इसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती थी क्योंकि चीन से इसे लाने में दुर्गम पहाड़ियों और रेगिस्तानी रास्तों से होकर जाना पड़ता था। यही नहीं, रास्ते के आसपास रहने वाले लोग व्यापारियों से यात्रा शुल्क भी मांगते थे। इसमें सिल्क रूट दिया गया है। अध्याय मानचित्र छः में पृष्ठ छिहत्तर सतहत्तर में, जो हम पिछले अध्यायों में पढ़ चुके हैं, सिल्क रूट तथा उसकी शाखाओं को दिखाया गया है। कुछ शासक इसके बड़े बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण करना चाहते थे क्योंकि इस रास्ते पर यात्रा कर रहे व्यापारियों से उन्हें कर शुल्क तथा तोहफे के जरिए लाभ मिलता था। कुछ शासक इसके बड़े बड़े हिस्सों पर क्या करना चाहते थे? रेशम रूट के बड़े बड़े हिस्सों पर नियंत्रण करना चाहते थे कि उसकी उससे उपहार है, शुल्क है, तोहफा है, ये चीज़ें मिलते रहते थे।
ये शासक इन व्यापारियों को राज्य से गुजरने वक्त लुटेरों के आक्रमणों से सुरक्षा देते थे। इसके बदले व्यापारी जो उपहार सम्मान देते थे, उसके बदले राजा क्या करते थे कि इनको सुरक्षित अपने राज्य से आवाजाही करने के साधन मुहैया कराते थे। सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कुषाण थे। करीब 2000 साल पहले मध्य एशिया तथा पश्चिमोत्तर भारत पर इनका शासन था। पेशावर और मथुरा दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र थे। प्रश्न पूछा जा सकता है कि कुषाणों की प्रमुख दो केंद्र या राजधानियां कहाँ थी? पेशावर और मथुरा। केंद्र थे। तक्षशिला भी इनके राज्य का हिस्सा था। इसके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य तक पहुँचता था। इस उपमहाद्वीप के सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले शासकों में कुषाण थे। सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले व्यापारी इनका उपयोग किया जाता है। आप देखिए यहाँ पर दिया गया है कि इस उपमहाद्वीप में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले शासक अगर कहें तो वो कुषाण दिया गया है। जबकि आप इतिहास के अन्य पुस्तकों में अगर ये प्रश्न इस तरीके से भी पूछे जाते हैं कि सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए, तो वो हिंद यवनों ने सोने के सिक्के सबसे पहले जारी किए थे। उसके बाद प्रश्न पूछा जाता है कि सबसे पहले शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किए, सबसे पहले शुद्ध सोने के सिक्के कुषाणों ने जारी किए। साथ ही साथ प्रश्न पूछा जाता है कि सर्वाधिक सोने के सिक्के किसने, किन शासकों ने चलाए, सर्वाधिक सोने के सिक्के किन शासकों के समय में प्रचलित हुए या चलाए, तो वह गुप्त शासकों ने चलाए या जारी किए। यहाँ पर सबसे पहले सोने के सिक्के कुषाण शासकों को दिया है, क्योंकि यहाँ पर हम ये भी समझ सकते हैं कि जो हिंद यवनों ने चलाने को सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए, लेकिन वो शुद्ध सोने के नहीं थे। इसी बात को ध्यान में रखकर एनसीईआरटी ने हो सकता है कि यहाँ पर सबसे पहले सोने सिक्के सोने के सिक्के कुषाणों ने चलाए, ये यहाँ पर दिया गया हो। बौद्ध धर्म के प्रसार कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा Kanishk था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि कुषाणों का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था या प्रसिद्ध राजा कौन था? Kanishk था। उसने करीब 1900 साल पहले शासन किया। उसने ए उसने एक बौद्ध परिषद का गठन किया जिसमें एकत्र होकर विद्वान महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श करते थे। प्रश्न पूछा जा सकता है कि बौद्ध परिषद का गठन किसने किया? बौद्ध परिषद का गठन Kanishk ने किया। Kanishk किस वंश का शासक था? Kanishk कुषाण वंश का शासक था। बुद्ध की जीवनी BuddhCharitra के रचनाकार कवि अश्वघोष Kanishk के दरबार में रहते थे। प्रश्न यहाँ से दो प्रश्न बनते हैं। एक तो BuddhCharitra के रचनाकार कौन है? BuddhCharitra के रचनाकार अश्वघोष हैं। नंबर दो प्रश्न, अश्वघोष किसके दरबार में रहते थे? अश्वघोष Kanishk के दरबार में रहते थे। अश्वघोष तथा अन्य बौद्ध विद्वानों ने अब संस्कृत में लिखना शुरू कर दिया था Kanishk के समय में। इस समय बौद्ध धर्म की एक नई धारा महायान का विकास हुआ। इसकी दो मुख्य विशेषताएं थी। पहले मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। मिसाल के तौर पर उनकी निर्वाण प्राप्ति को पीपल के पेड़ की मूर्ति द्वारा दर्शाया गया। अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनाए जाने लगी। Kanishk के शासनकाल में क्या हुआ कि बुद्ध की प्रतिमाएं बनाए जाने लगी। इसमें से अधिकांश मथुरा में तो कुछ तक्षशिला में बनाई जाने लगी। दूसरा परिवर्तन बोधिसत्व में आस्था को लेकर आया। बोधिसत्व उन्हें कहते हैं जो ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांतवास करते हुए ध्यान साधना करते थे। प्रश्न पूछा जा सकता है कि बोधिसत्व किसे कहते हैं? बोधिसत्व जो एकांत में साधना कर करते हैं, ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांत में साधना करते हैं, उसे बोधिसत्व कहते हैं। लेकिन ऐसा करने के बजाय वे लोगों को शिक्षा देने और मदद करने के लिए सांसारिक प्रवेश में ही रहना ठीक समझते थे। बोधिसत्व क्या करते थे? ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांत में न रह करके वह लोगों के बीच रह करके ज्ञान दिया करते थे। धीरे धीरे बोधिसत्व की पूजा काफ़ी लोकप्रिय हो गई और वह पूरे मध्य एशिया, चीन और बाद में कोरिया तथा जापान तक भी फैल गई। बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार पश्चिमी और दक्षिणी भारत में भी हुआ, जहां बौद्ध भिक्षुओं के रहने के लिए पहाड़ों में दर्जनों गुफाएं खोदी गई। इसी में से आप लोग देख सकते हैं ये कुछ स्थापत्य कला के नमूने यहाँ पर हैं कि किस प्रकार से उस समय चित्रकारी की जाने लगी थी। सांची के स्तूप का एक मूर्ति है यह। यहाँ इस वृक्ष और उसके नीचे के खाली आसन को देखें। मूर्तिकार ने यह बताने के लिए खुदाई कराने करके यह मूर्ति बनाई कि बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति इसी वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करते हुए हुई। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो चित्र है आ, पीपल वृक्ष के नीचे महात्मा बुद्ध को दर्शाया गया है और यहाँ पर यह दर्शाया गया है कि महात्मा बुद्ध ने ये पीपल वृक्ष के नीचे ही ज्ञान प्राप्त किया था।
इसके बाद यहाँ पर देखें कि मथुरा में बनी बुद्ध की एक प्रतिमा का चित्र, तक्षशिला में बुद्ध की प्रतिमा का एक चित्र, इन दोनों चित्र देखकर बताओ कि इनके बीच क्या समानताएं और क्या भिन्नताएं हैं। देखिए, एक तक्षशिला में बना चित्र है और एक मथुरा में बना चित्र है। आप देख सकते हैं कि इनमें क्या विभिन्नताएं हैं। देखिए, आप यहाँ पर अगर देखें तो बुद्ध को बैठ करके दिखाया गया है और यहाँ पर हम देखें तो बुद्ध की खड़ी प्रतिमा है। यहाँ पर देखें बुद्ध के पीछे ए, कुछ आसन लगाया गया है, जबकि यहाँ पर देखें ऐसा कुछ भी नहीं है। और भी अंतर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। आ, साथ ही साथ यहाँ पर बुद्ध जो है वो बिना वस्त्रों के हैं, जबकि यहाँ पर बुद्ध की प्रतिमा को वस्त्रों से सुसज्जित किया गया है। आप ये देख सकते हैं। और भी अंतर आप अगर इन्हें देखेंगे तो निकाल सकते हैं। इसमें से कुछ गुफाएं राजा और रानियों के आदेश पर बनाई गई तो कुछ व्यापारी तथा कृषकों द्वारा। इसमें से ज़्यादातर गुफाएं पश्चिमी घाट के दर्रों के पास बनाई गई थी। दक्कन के शहरों और तटों के समृद्ध बंदरगाहों और इन्हें जोड़ने वाले सड़कों पर भी इन्हीं दर्रों से होकर गुजरती थी। दक्कन के शहरों और तटों के समृद्ध बंदरगाहों और इन्हें जोड़ने वाली सड़कें भी क्या होती थी, इन्हीं दर्रों से होकर गुजरती थी। ऐसा लगता है कि यात्रा करने वाले व्यापारी इन गुफाओं वाले मठों में विश्राम के लिए रुकते थे। बौद्ध धर्म दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड तथा इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में भी फैला। बौद्ध धर्म की अगर बात करें तो Kanishk के समय के बाद यह अनेक देशों में फैला। थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप इन क्षेत्रों में कहीं अधिक प्रचलित था, जो ये अन्य देश थे। उसके बाद चर्चा बचती है तीर्थ यात्रियों और जिज्ञासा। इसके विषय में हम अगले भाग में चर्चा करेंगे। मिलते हैं जल्दी ही, तब तक के लिए आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, कार्ले की गुफा महाराष्ट्र में है। इसके विषय में भी आगे चर्चा करेंगे। मिलते हैं जल्द ही, तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।